आप सभी नए दर्शकों का स्वागत है। प्लीज कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको नया है तो। आज हम बात करेंगे Future Retail की और ये Stock फिर से अपर सर्किट पे लगा हुआ है। रिलायंस की क्या नई बड़ी खबर है, इस सब का खुलासा करेंगे और Amazon क्या अभी भी टेबल पर है। और एक हम नया एंगल लेके आए हैं, WIPRO ने भी अपना दांव खेला है Future Retail में स्टेक बनाने के लिए। बने रहिए, हम सब डिटेल में आपको बताएंगे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज एक छोटा सा लाइक बटन दबाइएगा। अगर हम Future Retail के Price की बात करें तो करीब 120 के आसपास इसका Price चल रहा है। इसके Future Retail के जो आप डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स हैं, अगर उनकी बात की जाए तो बिग बाजार उनका एक बहुत ही बड़ा और अच्छा ब्रांड है। अगर आप कहीं भी किसी भी बड़े शहर में हैं और आपको अपने घर के सामान के लिए कुछ चाहिए तो बिग बाजार से अच्छा ऑप्शन नहीं मिलेगा। और ये रेगुलरली बहुत अच्छी डील्स में भी आते हैं। कुछ इतने तक का सामान खरीदिए 2000 तक का तो आपको 1 किलो चीनी फ्री मिलेगी, जो, जो कि एक नॉर्मल पब्लिक के लिए काफी अच्छा प्रोत्साहन है उनके स्टोर में जाने का। और एक बार स्टोर में पब्लिक आई तो वहां पे तो पैसा खर्च करेगी ही करेगी। तो इनकी स्ट्रेटेजी भी बहुत अच्छी है मार्केटिंग की। एफबीबी इनका बहुत बड़ा ब्रांड है जिसके लिए उन्होंने बहुत अच्छे पैसे भी खर्च किए हैं ब्रांड इमेज बनाने के लिए। इसके अलावा नीलगिरीज इनका ब्रांड है, होम टाउन इनका ब्रांड है, तो ऐसा कुल मिला के फूड हॉल इनका ब्रांड है, कुल मिला के इनके काफी सारे ब्रांड हैं जो बहुत अच्छी तरह से चल रहे हैं। आप बने रहिए चैनल पर, हम आपको बताते रहेंगे डिटेल के बारे में। अब ये ट्रायंगल एंगल बन गया है, WIPRO ने भी अपना दांव खेलना शुरू कर दिया है। रिलायंस ने एक्सक्लूसिव News हम आपको बता रहे हैं, कहा है कि Future Retail को 40% डेप्ट का हेयर कट लेना पड़ेगा। इसका मतलब क्या है कि अगर Future Retail का करंट डेप्ट 1000 करोड़ का है तो उसमें से रिलायंस सिर्फ 600 करोड़ का डेप्ट लेगा अपने पास, Future Retail को 400 करोड़ का डेप्ट अपने पॉकेट से जमा करना पड़ेगा। ये जो कि Future Retail के लिए इतनी अच्छी खबर मानी भी जा सकती है क्योंकि अब उसके पास एक बेस बन गया है। जी हाँ, उसके पास एक बेस बन गया है कि इतना उसको रिलायंस दे ही रहा है, तो अब जो उसके दो पार्टनर बचे Amazon और WIPRO, उनके साथ वो नेगोशिएशन बेटर वैल्यू पे कर सकता है। जी हाँ, आपने सही सुना, उसको नेगोशिएशन करने में अब थोड़ी पावर मिलेगी। अब हम इसके वैल्यूएशन की बात करते हैं। अगर आप देखें तो इसका करंट मार्केट कैप जो है वो 6000 करोड़ का है। जी हाँ, कोई ज्यादा बड़ी कंपनी नहीं है, मीडियम साइज की कंपनी बोलेंगे। अगर हम इसका वीकली चार्ट देखें तो ये एक डाउनवर्ड फॉलिंग चैनल में फंसा हुआ है। जी हाँ, डाउनवर्ड फॉलिंग चैनल में फंसा हुआ है और उसके चलते हुए इसमें अपवर्ड पे रेजिस्टेंस रहेगा, जिसका हम टेक्निकल एनालिसिस बताएंगे जब हम target की बात करेंगे। यहाँ पर आप हमारे साथ बने रहिएगा आखिर तक इस वीडियो में, आपको पूरा टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस बताएंगे हम इसका करने के लिए। अब वॉल्यूम देखिए जरा, यहाँ पर आप नीचे ग्रीन बॉक्स जो हमने बनाया है, बहुत ज्यादा वॉल्यूम स्पर्ट हुआ है इसमें पिछले 5 से 6 हफ्तों में। इसका रीजन भी हम आपको बताएंगे क्योंकि ये News बेस्ड Stock है, ये अपना स्टेक को सेल करना चाहते हैं। इनिशियली WIPRO आया, उसके बाद में रिलायंस ने इंटरेस्ट दिखाया, अब Retail को खरीदने के लिए अमेजन आ रहे हैं, तो इस सब के चलते हुए इनका वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, प्राइस इंक्रीज हो रहा है। ये शेयर होल्डर के लिए काफी अच्छी इंफॉर्मेशन हो सकती है। तो अब एक एक ट्रायंगल वॉर बन गई है एक तरह से, जिसमें रिलायंस ने अपना दाव खेल लिया है, वो बता रहे हैं कि हम इतना प्राइस दे सकते हैं। अब WIPRO और अमेजन को Future Retail डिस्कशन कर रहे हैं, आप कितना देंगे, जिसमें से जो अच्छा देगा Future Retail के लिए वो वो उसको एक्सेप्ट करेंगे और ये Future Group के लिए भी बहुत अच्छी बात रहेगी। जो आप Stock में अभी तक नहीं बने हैं हमारी सलाह के हिसाब से, प्लीज बनिए जितनी जल्दी हो सकता है। हमने इसका रिकमेंडेशन एक स्पेसिफिक रेंज में कर रहे हैं, आप उसको आगे तक देखिएगा तो आपको समझ में आएगा। अगर हम इसकी बात करें दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो एक बार जरूर लाइक बटन दबाइएगा। अगर इनके ब्रांड की बात करें तो एफबीबी ब्रांड के लिए उन्होंने बहुत अच्छा पब्लिसिटी पैसा खर्च किया है। शिखर धवन जो भारत के उच्च कोटि के क्रिकेटर हैं और जो भारत के लिए ओपनिंग भी करते हैं, दुर्भाग्यवश वो इस वर्ल्ड कप में नहीं खेल पाए थे, कुछ ही गेम, गेम खेलने के बाद वो रिटायर हो गए। उसके बाद में उनको काफी दिक्कत हुई आगे वापस गेम में आने के लिए, तो बहुत अच्छी बात नहीं है उनके लिए, पर हम उम्मीद करते हैं कि वो रिकवर कर रहे हैं। अब हम अमेजन का एंगल बताते हैं। जेफ बोस ने इसको अपने लिए रिकमेंड किया था कि मैं यहाँ पर रहूंगा India में और मैं आपको घर तक सब कुछ डिलीवर करूंगा। तो उनका ये सपना है कि वो Retail में India के मार्केट को टैप करना चाहते हैं। जी हाँ, उसके चलते हुए बिग बाजार उनके लिए बहुत ही अच्छा एक सपोर्ट मीडियम बनेगा। तो उसको देखते हुए Future Retail की पर नजर रहेगी अमेजन की, और वो ऑफर करने वाले हैं बहुत ही अच्छा, जो शायद Future Retail मना ना कर पाए और उनके स्टेक होल्डर्स के लिए वो बहुत अच्छा रहेगा। वहीं दूसरी ओर आपको मैंने अभी बताया एक्सक्लूसिव खबर, रिलायंस बोल रहा है Future Retail को कि 40% आप अपना डेप्ट लीजिए और हम उसके बाद आपको ऑफर दे दिया है। Please consult your financial adviser before investing and trading. अब अगर हम यहाँ पे डेली चार्ट को analysis करें, आप चीजों को समझने की कोशिश कीजिए। आप चैनल पे आए, बहुत बहुत शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आया तो एक बार लाइक जरूर दबाइएगा, पर मेरा ऑब्जेक्टिव यहाँ पे आपको लेवल, सिर्फ लेवल देना नहीं, आपको चीजों को सिखाना है, तो आप समझिए चीजों को। मैंने लॉन्ग टर्म के बेसिस पे इसके दो सपोर्ट निकाले हैं, 94 का और 86 का। 86 का बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, 94 का मीडियम टर्म सपोर्ट है। जो हमने पिछले वीडियो में देखेंगे तो हमने इसको 100 से 110 के बीच में बाय करने की रिकमेंडेशन दी थी। जो लोग हमारे वीडियो पर बने हुए हैं पिछले तीन दिनों से, उन्होंने भरकर क्वांटिटी खरीद ली होगी। अगर आपने नहीं खरीदी है तो आप अभी भी खरीद सकते हैं, हम आपको एग्जैक्ट प्राइस बताएंगे आप कहाँ खरीद सकते हैं। हमारे चैनल पर बने रहिएगा दोस्तों। तो आप ये वॉल्यूम देखिए, यहाँ पे कितना अच्छा वॉल्यूम इंक्रीज हुआ है इसका स्पर्ट के साथ में, और अब ये अप मूवमेंट के लिए फिर से तैयार है क्योंकि रिलायंस ने अपना ऑफर दे दिया है। आगे देखिए क्या होता है। अब हमने स्टडी के बेसिस पे ये, ये चैनल बनाया है। जी हाँ, इसका लोअर चैनल नहीं तोड़ना चाहिए, इसका लोअर सेगमेंट और अपर सेगमेंट जैसे ही बाहर निकला इस बॉक्स से तो ये एकदम जूम करके ऊपर को भागेगा और कुछ खबर पॉजिटिव आने के बाद अच्छा रहेगा। वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा दोस्तों।
हमारी सलाह, आप Future Retail को करंट मार्केट प्राइस से 100 की रेंज में कितनी भी क्वांटिटी में खरीद सकते हैं। जी हाँ, आप अभी भी इसको मार्केट प्राइस पर खरीद सकते हैं और ये हम आप target आपको इसको आगे बताएंगे। इनके और बताते हैं कि इन्होंने दिलजीत जी को भी अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। आपने शायद मूवी देखी ही होगी, जिसके चलते हुए इनकी बहुत पॉपुलैरिटी बढ़ रही है और इनको आगे काम करने का भी बहुत प्रोत्साहन मिल रहा है, जिसकी वजह से Future Retail ने दिलजीत को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, ताकि उनके पास क्रिकेटर तो हो ही गए हैं और बॉलीवुड से भी उन्होंने अपना एक, एक स्टार बना दिया है, तो इसके चलते हुए उनका ब्रांड बहुत अच्छा बन गया है। हमारा target, अगर आप तीन से छह महीने का नजरिया देख रहे हैं तो एक सौ सत्तर रुपए का target रहेगा, पर अगर आपका नजरिया थोड़ा लंबा है एक साल के लिए तो ये तीन सौ के आसपास Stock पे एक रेजिस्टेंस रहेगा। जी हाँ, आपने सही सुना, शॉर्ट टर्म के लिए तीन से छह महीने के लिए एक सौ सत्तर रुपए का target, लॉन्ग टर्म के लिए जी हाँ तीन सौ रुपए का target इस Stock का रहेगा। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपका बहुत आभारी हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद।